Brajwasi ने निभाया अपना वादा और नियोजित शिक्षकों को लाखों का फायदा पहुंचाया। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एसके चौधरी। साथियों, एक बार फिर से आप सभी के बीच हाजिर हूं खुशियों भरी खबर लेकर कि बिहार के जाबाज शिक्षक नेता बंशीधर ब्रजवासी, जिनके रग रग में संघर्ष ही संघर्ष भरा है, जिन्होंने अपने जीवन को तमाम शिक्षकों के लिए समर्पित करके रख दिया है, वैसे जाबाज नेता ने आज से 5 वर्ष पहले यानी वर्ष 2019 में बिहार के तमाम नियोजित शिक्षकों से ये वादा किया था कि चाहे जितना भी संघर्ष करना पड़े, हम तमाम नियोजित शिक्षकों को ग्रेच्युटी का लाभ अवश्य दिलवा कर रहेंगे। और जाबाज नेता बंशीधर ब्रजवासी का संघर्ष और वादा 5 वर्षों बाद पूरी होने के कगार पर है। और जिस दिन बिहार के तमाम नियोजित शिक्षकों को शिक्षकों के जाबाज नेता बंशीधर ब्रजवासी अपना वादा पूरा करेंगे, वो तिथि और दिन होगा 15 अप्रैल 2024, दिन सोमवार। साथियों, इससे पहले कि इस पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल susatya vachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, ज्यों-ज्यों दिन बीतते जा रहे हैं त्यों-त्यों बिहार की शिक्षा विभाग की आखिर मंशा क्या है उसका खुलासा भी होते जा रहा है। आखिर क्या वजह है कि बिहार की शिक्षा विभाग वैसे शिक्षक जिन्होंने 20 वर्षों तक सेवा दे दी है, कभी उनको विद्यालय अध्यापक के रूप में चले जाने को कहती है तो कभी विशिष्ट शिक्षक बन जाने को मजबूर करती है। आखिर इसके पीछे का रहस्य क्या है? तो साथियों, शिक्षा विभाग के इस मंशा पर से भी अब पर्दा उठते नजर आ रहा है। और इसका सबसे सटीक वजह है कि जहां बिहार के नियोजित शिक्षक 20 से 21 वर्षों तक अपनी सेवा दे दी है और इतने दिनों तक सेवा दे देने के बाद सरकार के ऊपर कई ऐसे बोझ होते हैं, कई ऐसे दायित्व होते हैं, कई ऐसे कर्तव्य होते हैं जो इतने दिनों तक सेवा करने वाले शिक्षकों के लिए निभाने पड़ते हैं। और उसी का उदाहरण है कि बिहार के तमाम नियोजित शिक्षक अब ग्रेच्युटी का लाभ लेने के कगार पर पहुंच गए हैं। साथियों, हम आपको बता दें कि बिहार के शिक्षक नेता बंशीधर ब्रजवासी वर्ष 2019 में तमाम कार्यरत नियोजित शिक्षकों के लिए ग्रेच्युटी का लाभ संबंधी एक मुकदमा दायर किया था। उस मुकदमे पर सुनवाई भी हुई थी और उसके अंतर्गत माननीय जस्टिस बिहार सरकार के एडवोकेट महोदय को हलफनामा भी दायर करने को कहा था, जो कि हलफनामा भी दायर कर दिया गया है। हालांकि जिन जज महोदय द्वारा उस केस को देखा जा रहा था उनकी सेवानिवृत्ति हो गई और वह मामला पेंडिंग में पड़ गया, परंतु अब वो दिन आ गया है कि जब नियोजित शिक्षकों को ग्रेच्युटी लाभ संबंधी अंतिम रूप से फैसला 15 अप्रैल 2024 दिन सोमवार को आ जाएंगे। साथियों, आप सभी को हम बता दें कि हर हाल में नियोजित शिक्षकों को इसमें जीत मिलेगी, क्योंकि माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा भी कई ऐसे कर्मियों को ग्रेच्युटी का लाभ संबंधी न्याय निर्णय दे चुके हैं। उसके अंतर्गत नगर निगम के कर्मी जो डेली वेज के कर्मी होते हैं, उनके पक्ष में भी माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ग्रेच्युटी का लाभ सरकार द्वारा दिए जाने का, उनके नियोक्ता द्वारा दिए जाने का फैसला सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दी जा चुकी है। इतना ही नहीं साथियों, निजी शिक्षक जो कि रजिस्टर्ड निजी विद्यालय में कार्यरत हैं, उनके पक्ष में भी ग्रेच्युटी का लाभ संबंधी न्याय निर्णय माननीय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा शिक्षकों के पक्ष में दी जा चुकी है। इसके आधार पर यह बिल्कुल कहा जा सकता है कि जब प्राइवेट सेक्टर के व्यक्तियों को, जब डेली बेस के कर्मियों को ग्रेच्युटी का लाभ संबंधी फैसला माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिया जा चुका है, ग्रेच्युटी के साथ ग्रुप बीमा का भी लाभ जुड़ा रहता है, उसके साथ ग्रुप बीमा का भी लाभ मिल जाता है। जहां पूर्व में ग्रुप बीमा के अंतर्गत मृत शिक्षकों के आश्रितों को 10 लाख रुपए दिए जाते थे, वर्तमान में वह बढ़कर 20 लाख रुपए हो गए हैं। तो आइए हम बताते हैं कि आखिर ग्रेच्युटी होता क्या है। इस ग्रेच्युटी के संबंध में शिक्षकों के नेता बंशीधर ब्रजवासी आखिर क्या कुछ कहते हैं, जरा अपनी आंखों से देखिए और सुनिए।
अपने तमाम शिक्षक साथियों को यह बतलाना चाहते हैं, हमने पहले भी वायदा किया था आपसे कि ग्रेच्युटी का लाभ हम आपको दिला देंगे, और हम इस मामले को 2019 में हम हाई कोर्ट में लेकर चले गए थे। 5 वर्षों का समय बीत चुका है न्यायालय में इस मामले को फाइल किए हुए, और सोमवार को मतलब 15 अप्रैल को इस मामले की सुनवाई माननीय उच्च न्यायालय में होगी। अंजनी शरण जी के बेंच में इसकी सुनवाई होनी है। 22 नंबर पर लिस्टेड है हमारा केस, और चूंकि 22 नंबर पर है तो हमें उम्मीद है, विश्वास है कि सुनवाई हो जाएगी। तो सोमवार को मुझे लगता है कि निश्चित रूप से न्यायालय अपना फैसला सुना देगा नियोजित शिक्षकों को ग्रेच्युटी के लाभ के मसले पर। तो ग्रेच्युटी का जो मुद्दा है, यह मुद्दा चूंकि पहले जब हमने केस फाइल किया था तो 2019 में माननीय उच्च न्यायालय में तत्कालीन न्यायाधीश अनिल कुमार उपाध्याय थे और अनिल कुमार उपाध्याय ने इस मामले को काफी गंभीरता से लिया था और उस समय में हमने पंचायती राज विभाग को पार्टी नहीं बनाया था। तो उपाध्याय जी ने कहा कि देखिए, यह काफी सीरियस इशू है और बहुत ही महत्वपूर्ण इशू है और आपने इसमें पंचायती राज को पार्टी नहीं बनाया है, तो ये लोग जो करते हैं खेल कि जब हम शोकॉज करते हैं, काउंटर एफिडेविट देने के लिए कहते हैं, तो शिक्षा विभाग वाले कहते हैं ये हमारे कर्मचारी नहीं है और सब कुछ वही करते हैं और आपने पंचायती राज को पार्टी नहीं बनाया है। तो पंचायती राज विभाग को भी कोर्ट ने खुद से पार्टी बना दिया था और शिक्षा विभाग तो पार्टी है ही। और अनिल उपाध्याय जी ने सरकार से जब जवाबी हलफनामा मांगा तो जवाबी हलफनामा में ही उन्होंने कह दिया था, स्टेट गवर्नमेंट को डायरेक्शन दिया था कि while filing counter affidavit the state will consider the judgment passed by apex court so and so. Supreme court के एक जजमेंट का हवाला देते हुए अनिल उपाध्याय जी ने सरकार को कहा था कि जब आप जवाबी हलफनामा देंगे तो सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट को आप दृष्टिपत्र में रखते हुए, इसको ध्यान में रखते हुए ही जवाब दीजिएगा। तो वह मामला क्या था, तो सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया, वह नगर निगम के डेली वेजेज वर्कर पर था। नगर निगम का जो डेली वेजेज वर्कर है ये लोग ग्रेचुटी की लड़ाई लड़ रहे थे, मामला चला गया था सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये डेली वेजेज वर्कर है फिर भी आपको ग्रेचुटी का लाभ देना होगा। और इसी तरीके से प्राइवेट स्कूल के जो शिक्षक हैं इन लोगों के द्वारा भी केस दायर किया गया था, वो भी सुप्रीम कोर्ट तक गया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने प्राइवेट स्कूल के टीचर्स को भी ग्रेचुटी का लाभ देने के लिए कहा था। तो ऐसे कई फैसले सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पारित किए जा चुके हैं, इसलिए हमें विश्वास है कि राज्य के नियोजित शिक्षकों को ग्रेचुटी का लाभ मिल जाएगा। सोमवार का दिन आपके नियोजित शिक्षकों के सेवा इतिहास में एक स्वर्णिम दिन बनेगा, ऐसा हमें विश्वास है। आपको ग्रेचुटी का लाभ मिल जाएगा। ग्रेचुटी का जो उपबंध है, ग्रेचुटी को हिंदी में उपदान या उपादान कहते हैं। तो यह जो उपदान की जो सुविधा मिलती है वह किसी भी कर्मचारी को सेवा निवृत्ति के उपरांत या सेवा काल में अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तब तो उसको ग्रेचुटी का लाभ मिलता है। और ग्रेचुटी का लाभ क्या होता है, तो प्रत्येक 26 दिन अगर आप नियमित रूप से काम करते हैं तो उसके बाद सरकार एक दिन की सैलरी, एक दिन का वेतन गिफ्ट के रूप में देगी, यही ग्रेचुटी है। इसको मोटे तौर पर जब आकलन किया जाता है तो एक वर्ष में 15 दिन होता है। तो सपोज करिए कि अगर हम जब रिटायर करेंगे उस समय अगर हमारी सेवा 30 वर्ष अगर हो गई, 30 वर्ष सेवा करने के बाद जब हम रिटायर हो रहे हैं तो रिटायरमेंट के दिन हमारी जो सैलरी होगी उस दर से हमको एक साल में 15 दिन, मतलब कि अगर 30 वर्ष की सेवा है तो 15 महीने की सैलरी जो है वह सरकार हमें गिफ्ट में देगी, यही ग्रेचुटी है।
15 साल में 15 दिन की सैलरी, तो 2 साल की सेवा के लिए 1 महीने की सैलरी। तो इस हिसाब से अगर 30 वर्ष अगर किसी की सेवा होगी तो 15 माह का जो वेतन होगा वह आपको ग्रेच्युटी के रूप में आफ्टर रिटायरमेंट मिलेगा। तो यही पैसा मिलता है जो भी पहले से कर्मचारी हो, जब रिटायर करते हैं तो उनको ग्रेच्युटी का पैसा मिलता है। तो यह ग्रेच्युटी का लाभ आपको मिलेगा। आप जब रिटायर होंगे तो खाली हाथ रिटायर नहीं होंगे, यह पैसा आपको मिल जाएगा। और आपको मैं बता दूं कि जो ग्रेच्युटी एक्ट 1972 है, भारत सरकार के द्वारा बनाया गया यह कानून है। तो यह कानून जब लागू किया गया तो उसी ग्रेच्युटी एक्ट के सेक्शन 4C में स्पष्ट रूप से प्रावधान बनाया गया कि जब ग्रेच्युटी का लाभ दिया जाएगा तो उस कर्मचारी को उसके साथ ही ग्रेच्युटी के प्रोविजन के साथ ही उनका GLI भी किया जाएगा, ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस भी किया जाएगा। तो यदि हम यह केस जीत जाते हैं तो हमें समूह जीवन बीमा का भी लाभ मिल जाएगा, GLI का भी लाभ मिलेगा। तो ये केवल ग्रेच्युटी का ही नहीं लाभ मिलेगा बल्कि GLI का ही लाभ मिलेगा, क्योंकि ग्रेच्युटी एक्ट में ही इसका प्रोविजन सेक्शन 4C में किया हुआ है। तो इस प्रकार से ग्रेच्युटी का लाभ मिलेगा। और ग्रेच्युटी का लाभ हमें इतना भरोसा इसलिए है कि हम जीतेंगे कि ग्रेच्युटी का जो एक्ट बना हुआ है उस एक्ट में स्पष्ट लिखा हुआ है कि चाहे वह प्राइवेट फील्ड हो या गवर्नमेंट सेक्टर हो, जो भी हो, अगर कोई भी संस्थान, कोई भी नियोक्ता अगर 10 या 10 से अधिक कर्मचारियों को नियुक्त किया है तो वह अपने कर्मचारियों को ग्रेच्युटी का लाभ देने के लिए बाध्य है। तो हम कोर्ट में इसी बात को लेकर गए हुए हैं कि जब भारत सरकार ने ही यह कानून बना दिया, यह सेंट्रल लेजिस्लेचर है कि 10 व्यक्ति को कोई बहाल कर लिया है, 10 व्यक्ति को डेली वेज में भी खटवाएगा तभी उसको ग्रेच्युटी का लाभ देना है, तो 4 लाख लोगों को जो बहाल करेगा वो ग्रेच्युटी का लाभ नहीं देगा।
तो साथियों, आपने देखा कि बंसीधर ब्रजवासी पूर्णतः आश्वस्त है कि निश्चित रूप से दिन सोमवार 15 अप्रैल 2024 को शिक्षकों के पक्ष में ग्रेच्युटी संबंधी फैसले आ जाएंगे। और जब ये फैसले आ जाएंगे तो एक बार फिर से बिहार के वैसे नियोजित शिक्षक जो विशिष्ट शिक्षक बनने के कगार पर है उनको सोचने पर मजबूर कर देगा, क्योंकि ग्रेच्युटी का लाभ अगर मिलता है तो इससे कम से कम 5 लाख रुपए की एक मुश्त राशि शिक्षकों को फायदे होंगे। और जहां वर्तमान में नियोजित शिक्षक 21 वर्षों तक अपनी सेवा दे चुके हैं, इसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि लगभग 3.5 लाख से 4 लाख रुपए की राशि उनके लिए संचित हो चुकी है। और जब नियोजित शिक्षक विशिष्ट शिक्षक बनेंगे तो उनकी नई नियुक्ति मानी जाएगी और उनकी सेवा वहीं से प्रारंभ हो जाएगी। और ये बात बिल्कुल स्पष्ट है कि जो भी फैसले आएंगे वो नियोजित शिक्षकों के लिए ही आएंगे, क्योंकि मुकदमा ही उन शिक्षकों की ओर से दायर किया गया है। हालांकि ऐसे फैसले आने के बाद तमाम कोटियों के शिक्षक जिनको ग्रेच्युटी का लाभ नहीं मिल रहा है वो भी लाभान्वित होंगे, परंतु उनको संघर्ष करना पड़ेगा और वो भी माननीय न्यायालय के माध्यम से। लेकिन पुराने नियोजित शिक्षक जो सरकार की नई नीति के तहत विशिष्ट शिक्षक बनेंगे उनको काफ़ी नुकसान होगा।
क्योंकि उनकी सेवा नई तिथि से मानी जाएगी और उसके बाद उनको कोर्ट से लड़ना पड़ेगा, उसके बाद ही ग्रेच्युटी का लाभ मिल पाएगा। बिहार के शिक्षकों के अंतर्गत अभी तक सिर्फ व सिर्फ पुराने नियमित शिक्षकों को ही ग्रेच्युटी का लाभ दिया गया है, ना तो नियोजित शिक्षकों को मिल रहा है और ना ही बीपीएससी शिक्षकों को मिल रहा है। तो साथियों, ये थी आज की अहम खबर। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे, साथ ही साथ सरकार की नई नीति के तहत विशिष्ट शिक्षक बनना और नियोजित शिक्षक बने रहने में आप सभी का क्या राय है कमेंट में अवश्य बताएंगे। हमारे इस वीडियो को तमाम दोस्तों के पास शेयर कर देंगे। हम फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं जय हिंद, जय भारत दोस्तों।